Hello friends, welcome to my channel e-grammar and art tutorials. Now in this video we are going to learn about relations. अब ये रिलेशंस कैसे कैसे होते हैं, किस तरीके के होते हैं और इनसे रिलेटेड हम हर एक वर्ड से रिलेटेड हम चार सेंटेंस हम देखने वाले हैं। Okay, now let's begin our video. अब पहला देखेंगे रिलेटिव्स। रिलेटिव्स यानी कि रिश्तेदार। ओके, इससे कुछ words देखते हैं हम। I have relatives in India. I often visit my relatives. Is he your relative? She is my only living relative. अब आपको समझ में आ गया होगा कि रिलेटिव्स यानी कि रिश्तेदार। ओके, नेक्स्ट वर्ड देखिए, ये हमारा पहला वर्ड है मदर, माँ। अब मदर से रिलेटेड कुछ सेंटेंस देखते हैं। I help my mother. My mother is housewife. How's your mother? My mother is angry. Understood? Next word देखिए, फादर। फादर यानी कि पिता। अब इससे रिलेटेड कुछ सेंटेंस देखते हैं। Call your father. My father is brave person. How's your father? I saw your father. Understood? Next word देखिए, ब्रदर। ब्रदर यानी कि भाई। इससे रिलेटेड words देखिए, सेंटेंस देखते हैं। We are brothers. He is my brother. I have two brothers. यहाँ पे एस चाहिए था। That's my brother. Understood? Next word sister. जैसे ब्रदर था, ब्रदर यानी कि भाई, वैसे सिस्टर यानी कि बहन। अब इससे रिलेटेड कुछ सेंटेंस देखते हैं हम। She is my sister. I hate my sister. I have two sisters. My sister has a job. Understood? Next word देखिए, कजिन। कजिन यानी कि होता क्या होता है? चचेरा, फुफेरा, मौसेरा, ममेरा, आपके भाई बहन जो होते हैं उनको आप कजिन्स कहते हैं। ओके, ये आपको ध्यान में रखना है। अब इससे रिलेटेड कुछ सेंटेंस देखते हैं हम। We are cousins. She is not my cousin. She and I are cousins. आप अगर आपके भाई के साथ या बहन के साथ, मतलब कोई कजन हो उसके साथ हो, तो उस वक्त आप उनको इस तरीके से इंट्रोड्यूस करोगे। अंडरस्टूड? नेक्स्ट सेंटेंस देखिए, I have a cousin who is doctor. Understood? Now next word husband. Husband का मतलब होता है पति, या फिर आप इसे कह सकते हैं शौहर। पर पति ये word most of the time आप यूज करते हो। चलो कुछ सेंटेंस देखते हैं इससे related. I help my husband, my husband is school teacher, is your husband at home, we are husband and wife. Understood? अब जैसे अब हस्बैंड देखा हमने, उस तरीके से होता है वाइफ। वाइफ यानी कि पत्नी, या फिर आप बोल सकते हैं बीवी। ओके, अब इससे रिलेटेड कुछ सेंटेंस देखते हैं। Call my wife, I love my wife, is your wife mad. ऐसा कोई पूछेगा तो नहीं आपको, but it's just a, uh, type of question. Next sentence देखते हैं। His wife is Spanish. Understood? चलो next word, father in law. Father in law का मतलब होता है ससुर। अब इससे रिलेटेड रिलेटेड सेंटेंस देखिए। पहला है my father in law is no more, I often visit my father in law in India, is he your father in law, she killed my father in law. Understood? जैसे फादर इन लॉ देखा उसी तरीके से आता है mother in law. Mother in law का मतलब होता है सास। अब इससे रिलेटेड सेंटेंस देखिए। I help my mother in law, my mother in law had an accident, how's your mother in law, my mother in law is angry. Understood? Next word देखिए, ग्रैंड मदर। अब ग्रैंड मदर का मतलब होता है दादी या फिर नानी। अगर आपके पापा की माँ हो तो उसे आप कहोगे दादी, और या आपके मम्मी की माँ हो तो उसे आप कहोगे नानी। ओके, बट इंग्लिश में उसे हम ग्रैंड मदर ही कहते हैं। अंडरस्टूड? एक ही वर्ड। अब इससे रिलेटेड सेंटेंस देखिए। My grandmother was farmer, my grandmother is too old to take care of herself. Next word, I visited my grandmother's house, she is my grandmother. Understood? अब नेक्स्ट वर्ड देखिए, ग्रैंडफादर। जैसे मैंने आपको ग्रैंड मदर के बारे में बताया उसी तरीके से ग्रैंडफादर भी होता है। आपके पापा के पापा अगर हो तो उसे आप कहोगे दादा, और अगर आपके माँ के पापा हो तो उन्हें आप कहोगे नाना। अंडरस्टूड? चलो, बट इंग्लिश में इसके लिए एक ही वर्ड है, दैट इज ग्रैंडफादर। इससे रिलेटेड कुछ सेंटेंस देखते हैं। पहला है my grandfather is very healthy, I often listen to my grandfather stories, he look after my grandfather, my grandfather was in army. Understood? Next word देखिए, अंकल। अंकल यानी कि चाचा, मामा, मौसा, फूफा, उन सबको आप अंकल ही कहते हो, ये आप ध्यान में रखना। इससे रिलेटेड और एक वर्ड आएगा आपको आगे, बट ये वर्ड आपको ध्यान में रखना है सिर्फ। ओके, चलो कुछ सेंटेंस देखते हैं।
My uncle runs hotel. I will visit my uncle. My uncle gave me gift. My uncle is my hero. Understood? Next word देखिए, आंट। आंट यानी कि चाची, मौसी, मामी या फिर आप फूफी भी बोल सकते हो उन्हें। ओके, उन्हें हम कहते हैं आंट। अब इससे रिलेटेड कुछ सेंटेंस देखिए। My aunt is a teacher. His aunt has three cars. Is she your aunt? She is my aunt. Understood? Next word देखिए, सन। सन यानी कि बेटा। अब इससे रिलेटेड सेंटेंस देखिए, I have a son. That's my son. It's Sam your son? How's your son now? Understood? Next word daughter. जैसे हमने सन देखा, सन का मतलब होता है बेटा, वैसे ही डॉटर का मतलब होता है बेटी। अब इससे रिलेटेड सेंटेंस देखें, I love my daughter. My daughter is my life. My daughter is dancer. Sam has two daughters. Understood? Even I have a daughter. Next word देखिए, ग्रैंड डॉटर। ग्रैंड डॉटर का मतलब होता है पोती। अब इससे रिलेटेड हम सेंटेंस देखें, my granddaughter is a teacher. I often visit my granddaughter. I have two granddaughters. I miss my granddaughter. Understood? Next word देखिए, ग्रैंडसन। जैसे ग्रैंड डॉटर होता है कि पोती, उसी तरीके से ग्रैंडसन होता है कि पोता। ओके, चलो इससे रिलेटेड सेंटेंस देखते हैं। My grandson is an actor. I always play with my grandson. My grandson married last month. I love my grandson. Understood? Next word देखिए, नेफ्यू। नेफ्यू क्या, नेफ्यू का मतलब होता है भतीजा या फिर भांजा, उन्हें आप कहते हैं नेफ्यू। ओके, अब इससे रिलेटेड कुछ सेंटेंस देखते हैं। My nephew is scientist. Me and my nephew like dancing. Ruhi is my nephew. I have two nephew. Understood? Next word देखिए, नीस। जैसे नेफ्यू का मतलब होता है भांजा या भतीजा, उसी तरीके से नीस का मतलब होता है भांजी या फिर भतीजी। अंडरस्टूड? अब इससे रिलेटेड सेंटेंस देखते हैं। Ruhi is my niece. What's your niece name? My niece plays with birds. My niece is shy girl. Understood?
Sister in law. Sister in law का मतलब होता है ननद। अब इससे रिलेटेड सेंटेंस देखते हैं। My sister in law has a cat. My sister in law is thief. I hate my sister in law. She is my sister in law. Next word देखिए, ब्रदर इन लॉ। जैसे सिस्टर इन लॉ होता है उसी तरीके से ब्रदर इन लॉ होता है। अब ब्रदर इन लॉ कैसा होता है, क्या किसे क्या कहते हैं? ब्रदर इन लॉ का मतलब होता है साला। अब इससे रिलेटेड सेंटेंस देखिए, my brother in law is a great man. I like my brother in law. Is he your brother in law? She loves my brother in law. Understood? Next word देखिए, मैटरनल अंकल। जैसे मैंने आपको कहा था कि अंकल ये वर्ड आपको ध्यान में रखना है। अब मैटरनल अंकल क्या होता है कि जो आपकी मम्मी होती है उनके रिलेशन में उनका जो भाई होगा, फिर उनके रिलेशन में जो भी उनके भाई होंगे उनको आप कहोगे मैटरनल अंकल। इसे एक वर्ड हम जस्ट बोल सकते हैं कि मामा, बट जनरली हम ये वर्ड मतलब मैटरनल अंकल ये नहीं यूज करते, हम सिर्फ यूज करते हैं अंकल। ओके, ये आपको ध्यान में रखना है। चलो कुछ सेंटेंस देखते हैं। My maternal uncle runs hotel. The property belongs to my maternal uncle. Understood? Next word देखते हैं, son in law. Son in law का मतलब होता है दामाद। अब इससे रिलेटेड सेंटेंस देखिए, my son in law is an actor. I hate my son in law. He is my future son in law. Listen to my son in law. I listen to my son in law just because of my daughter. Understood? Next word देखिए, स्टेप मदर। स्टेप मदर का मतलब होता है सौतेली माँ। अब इससे रिलेटेड सेंटेंस देखिए, Ruhi is my step mother. This house belongs to my step mother. Her step mother is very kind. She is my step mother. Understood? Now next word, step father. जैसे स्टेप मदर होता है सौतेली माँ, उसी तरीके से स्टेप फादर होता है सौतेला बाप, या फिर आप कह सकते हो सौतेले पिताजी। चलो कुछ सेंटेंस देखते हैं। My step father is very rude. I love my step father. He is my step father. My mother protect my step father. Understood? Next word देखिए, स्टेप ब्रदर। स्टेप ब्रदर यानी कि सौतेला भाई। अब इससे रिलेटेड सेंटेंस देखिए, me and my step brother is in same school. I like my step brother. I have two step brothers. She hates her step brother. Understood? Next word देखिए, हेयर। हेयर यानी कि हेयर यानी कि वारिस। अब इससे रिलेटेड कुछ सेंटेंस देखिए, Ruhi is my heir.
He recognized me as his lawful heir. The only daughter took as heir. He was a legal heir to throne. Understood? Next word देखिए, बिलव्ड। बिलव्ड का मतलब होता है माशुका, या फिर आप बोल सकते हो प्रेमिका। प्रेमिका वर्ड कुछ बहुत अच्छा लगता है, तो बिलव्ड का मतलब होता है प्रेमिका। इससे रिलेटेड सेंटेंस देखिए, she is my beloved, I often visit my beloved, is she your beloved? Understood? Next word lover. जैसे बिलव्ड होता है प्रेमिका, वैसे ही, अ, लवर का मतलब होता है प्रेमी। ये आपको ध्यान में रखना है। अब इससे रिलेटेड सेंटेंस देखते हैं, you are my life long lover. Beauty likes in lovers eyes. यहाँ पे लाइज होना चाहिए था। She was deceived by her lover. He killed her wife's lover. Understood? Next word देखिए, ब्राइड। ब्राइड का मतलब होता है दुल्हन। अब इससे रिलेटेड सेंटेंस देखते हैं हम। The bride was given away by her father. I want to be your bride. The bride wore white dress. The bride dance with her father. Understood? Next word देखिए, ब्राइडग्रूम, दूल्हा। Cheers for bridegroom. Bridegroom dance with bride. Black coat is for bridegroom. Everyone is looking at bridegroom. Understood? Thanks for watching my video. Please like, share and subscribe my channel. Thank you very much.